तो लास्ट लास में हम लोग ने पढ़ा था सिंपल इफ स्टेटमेंट ठीक है जो लोग लास्ट लास अटेंड नहीं कर पाये थे वीडियो लेक्चर्स डले हुए हैं ठीक है लेक्चर्स की रिकॉर्डिंग एप में डले हुए वहाँ जाके देख सकते हैं अगर लास्ट लास्ट टोपिक नहीं भी समझ में आया होगा तो यह वाले टॉपिक में समझ जाओंगे उसको भी तेक है दोनों चीज कावर हो गी इसमें तो यहां पर देखते हुए हम लोग इफ एलस स्टेटमेंट इफ एलस स्टेटमेंट होता क्या है अब देखाओ, यहाँ पे दो पार्ट है, एक if है, एक else है, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं, the if else statement is used to perform two operations for a single condition, ठीक है, if else statement is used to perform two operations for a single condition, ठीक है, मतलब एक condition हम लोग लेंगे, ठीक है, उसके दो पार्ट होंगे, ठीक है, या तो वो condition true हो सकता है, या तो वो condition false हो सकता है, है ना, ऐसे ही हो सकता है, या तो वो condition true हो सकता है, या तो वो condition false हो सकता है, दो यह हैं हमारे पास, ठीक है, अगर वो condition true होगा, तो if वाला पार पाट एक्जीक्यूट होगा अगर वो condition false हो जाता है तो else वाला पाट एक्जीक्यूट होगा इसके पहले सिंपल आपके थे वहां कोई था नहीं अगर true होगा तभी वहां पर कुछ हम लोग execute कर पा रहे थे थीकर अगर was false हो जारा था तो कुछ भी चीज execute नहीं हो रहा था ठीक है यहां पर हम लोग false के condition पर भी कोई statement execute कर सकते हैं ठीक है आया समझ में ठीक है आगे दिखते हैं the if else statement is an extension to the if statement using which we can perform two different operations that is one for the correctness of that condition and other is for the incorrectness of the condition ठीक है एक correctness के लिए मतलब true के लिए अगला किसके लिए हम लोग कर सकते हैं false के लिए ठीक है आया समझ में अभी इसका syntax देखते हैं यह है syntax ठीक है यह syntax है इसका syntax इसको ध्यान से समझना ठीक है सबसे पहले यहां लिखेंगे if then उसके बाद expression यहां फिर condition हम लोग देंगे क्या देंगे expression और condition ठीक है अब उसके बाद bracket यहां से start हुआ है और यहां खतम हुआ है इसको हम लोग कुछ इस प्रकार से कर देते हैं इसको पूरा ही नीचे लिगा इसको पूरा नीचे ले जाते हैं अब दिखेंगा पूरा अब देखो ये इफ उसके बाद हम लोग लिखें कंडिशन या एक्स्प्रेशन ठीक है उसके बाद इस ब्रैकेट के अंदर ये हो गया हमारा code to be executed if condition is true ठीक है अगर उपर वाला जो condition हम लोग दिये हैं ये वाला अगर ये condition true हो जाता है तो ये वाला block execute होगा अगर ये condition false हो जाती है तो else वाला part execute होगा नहीं समझ में ये true वाला है ये false वाला part है clear है समझ मैं या ठीक है तो based on the condition जो भी ये condition हमारा उसके according क्या होगा अगर वो condition true हो रहा है तो ये first वाला block execute होगा ठीक है और इसका मतलब होता ही है इस मतलब अगर अगर ये condition true होता है तो ये वाला execute होगा ठीक है अगर नहीं होता है else ठीक है अगर जो English का meaning होता है and else ठीक है अगर नहीं तो क्या होगा अगर ऐसा नहीं होता है तो क्या होगा ठीक है तो else वाला अगर मान के चलो sector 7 का हम लोग लेते हैं ठीक है sector 7 में सभी लोग जाते हैं sector 7 के ground पे अगर रावन जल रहा था ठीक है अगर वहां बनाये थे वहां जलाने वाले थे तो हम लोग देखने जाएंगे ठीक है condition क्या हमारे पास वहां रावन होना चाहिए ठीक है वहां रावन होना चाहिए ठीक है तो अगर होता तो हम जाते ठीक है मतलब condition क्या हुआ वहां पे तो यह false वाला, आया सोज में ठीक है तो इस प्रकार से e-fails काम करता है तो इसका एक flow chart है, flow chart को देखते है हम लोग क्योंकि जितने भी हम लोग program बनाते हैं, सब के flow chart हम लोग को बनाने होते हैं ठीक है और इस flow chart को हम लोग ध्यान से देखते हैं कि flow chart में करता क्या है ठीक है सबसे पहले यहां से हम लोग program start करते हैं ठीक है यहां से program start हुआ सबसे पहले condition check होगा ठीक है अगर true हो गया यह condition अगर true होता है ठीक है यह line जो हो true वाली है तो if वाला quote execute होगा ठीक है अगर यह condition false हो जाता है मतलब false वाले path पर जाएगा और false वाला जो code है वह execute करेगा मतलब हमारा जो else वाला code है वह execute करेगा इतना part जो है वो if वाला part मतलब if else का जो पार्ट है वो है यह वाला ठीक है after if मतलब जो if else statement खतम होगे उसके बात का है उसके बात को जो statement होगा normally जैसा execute होगा वैसा होगा आया समाज में ही ठीक है चलो इसका प्रोग्राम देखते हैं हम लोग जो हम लोग देखे थे ठीक है यहां पर देखो अब यहां पर जो प्रोग्राम बनाए हैं जो और डिवन वाला हम लोग बनाए है ठीक है चलो इसको हम लोग रन करके देखते तब और अच्छे स्क्लिय अपन कर लेते हैं हम लोग एक इवेंड वाला हम लोग प्रोग्राम बनाया थे याद है इवेंड.c इसको में ओपन कर लेता हूं तिक वही प्रोग्राम में बता रहा हूं मैं तिक को नया मैं नहीं लिख रहा हूं तिक उसी प्रोग्राम में बना रहा हूं ठीक है अब देखो यहां पिर write a program to check whether a number is even or not हम लोग not को अटा के हाँ odd लिख देते हैं क्या लिख देते हैं odd ठीक है हम लोग को इस program में ये बताना है कि कोई भी एक number हम लोग enter करेंगे वो even है या फिर odd है ठीक है समझ मैं है question हमारा क्या बताना है इसमें कि कोई भी number जो हम लोग enter करेंगे वो even है या odd है sum है या फिर with sum ठीक है चलो start करते हम लोग ये सब header files लिख लेंगे ठीक है सब में common रहता है बार बार इसको बताने की जरुवत नहीं है हम लोग आते हैं सबसे पर एक variable declare कर लिए int num ठीक है फिर उसके बाद हम लोग लिखें clear screen फिर उसका printf enter a number ठीक है ये क्या करेगा screen पर print करेगा ठीक है क्या print करेगा enter a number उसके बाद हम लोग को कोई भी number input करना है number input कहां से होगा scanf से होगा ठीक है scanf से क्या करेगा उस number को ले लेगा ठीक है अब आते हैं हम लोग उसके बाद if यहां पर लिखे if number mod 2 क्या लिखे है हम लोग number mod 2 equal to 0 number mod 2 equal to 0 इससे क्या होगा number को 2 से divide करेगा उसके बाद जो भी remainder आएगा उस remainder को चेक करेगा कि वो 0 के equal है या नहीं है अगर वो 0 के equal होगा उसका remainder तो क्या होगा even होगा मतलब वो completely divisible होगा 2 से हम लोगो वोई चेक करना है even number हम लोग कैसे पता चलेगा कि even number है जो भी number 2 से completely divisible हो मतलब पूरा का पूरा भाग चले जाए उसी को हम लोग क्या बोलेंगे even number बोलेंगे जैसे 2, 4, 6, 8, 10, 12, 18, 282, 300, तीक इस टाग पर कोई भी number होगा वो क्या होगा even number होगा ठीक है अगर यहाँ equal नहीं होता है ठीक है यहाँ पर मान के चलो remainder आ रहा है और वो 0 के equal नहीं है तब क्या होगा condition false हो जाएगा completely divisible नहीं होगा तो completely divisible नहीं है इसका मतलब क्या है वो odd number है ठीक है समझ में है तो यहाँ पर अगर यह condition true हो जाता है तो यह इफ वाला पार्ट मैं लिखना हो else ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है false में क्या होगा कि वो number odd है यहाँ लिख देते है printf ठीक है slash n number percent percent d is odd ठीक है कॉमा देखे यहाँ पर रिख देते है number clear अगर यह condition true होता है तो क्या होगा number even होगा अगर यह condition false हो जाता है तो else वाला part execute होगा और क्या print करेगा number is odd ठीक है किसी कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं समझ माया होगा ठीक है compile करते हैं हम लोग इसको compile कर लिए और run कर लेते हैं ठीक है अब यहां पर मैं डाल रहा हूँ number 300 क्या डाला मैं 300 डाल दी ठीक है और करता हूँ enter 300 is even number 300 is even ठीक है even number है यह अभी if well execute होगा ठीक है फिर से इसको run करते हैं control plus f9 ठीक है enter यह नमबर यहां पर डाल रहा हूँ 299 क्या डाला 299 ठीक है 299 क्या होगा number odd होगा की even होगा होगा बताओ odd number है पक्का लॉक कर दे ठीक है तो कौन्स वाला part execute होगा else वाला part execute होगा ठीक है देखते हैं होता है की नहीं होता है ठीक है नमबर 299 is odd हुआ की नहीं हुआ हुआ ठीक है तो अगर वो condition false होगा तो else वाला part execute होगा अगर true होगा तो if वाला part execute होगा समझ में आया सबके पक्का ठीक है screenshot ले लो इसका प्रोग्राम का screenshot लो ठीक है 100% exam में भी आता है 100% practical में तो आएगा ही आएगा ठीक है practical exam में तो आता ही आता है ये वाला प्रोग्राम ठीक है 50 लोग में किसकी किसमत खुलेगी और ये प्रोग्राम मिलेगा लड्डू सा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है screenshot copy में लिखना होगा तो लिख लो 2 मिनट का टाइम दे रहा हूँ ठीक है किसी को डाउट होगा तो पूछ लो नहीं समझ माया होगा या क्या हो रहा है कुछ समझी नहीं हा रहा है ऐसा डैप को तो कोई नहीं है ना देखो इतना समझो ठीक है देखो प्रोग्रामिंग शिखने का एक ही मातर तरीका होता है कि मुद्दे की बात करो इसमें ठीक है दिमाग को खोल के रखो, ठीक है, जैसा बोला जा रहा है वैसा करते जाओ, ठीक है, आया समझे, जैसा बोला जा रहा है वैसा करते जाओ, ठीक है, नंबर इवेन है या ओड है, कैसे पता करेंगे हम लोग, सबसे पहले हमारे पस नंबर होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं हो होना चाहिए ना हाँ है ना नंबर होना चाहिए ठीक है तो नंबर हम लोग इंपुट ले लिए नंबर इंपुट ले लिए अब इस नंबर को इंपुट ले करेंगे क्या हम लोग उस नंबर को चेक करेंगे करने के लिए क्या करना पड़ेगा condition लगाना पड़ेगा ठीक है, check तो करना पड़ेगा नबर कैसा बता चलेगा कि odd है ये even क्या की है, एक condition लगाए ठीक है, एक expression बनाए हम लोग, ठीक है ठीक है, क्या expression बनाए है, number mod 2 equal to 0 नमबर को अगर मैं 2 से डिवाइड करूँ ठीक है देखो और इवन निकालने का एक ही फॉर्मुला है हमारे पास अगर वो नमबर 2 से डिवाइड हो पाएगा तो वो इवन नमबर है अगर वो नहीं हो पाएगा तो और नमबर है इतना पता है सबको ठीक है तो वैसी करते ताल लो ठीक है इतने पार्ट से हमारा remainder निकल गया इतना करने से remainder निकल गया ठीक है तो उस remainder को 0 के बराबर है कि नहीं वह चेक कर लो क्योंकि कोई भी नंबर को अगर 2 से डिवाइड करोगे तो remainder में या तो 0 देगा या 0 को बड़ी वैल्यू देगा ठीक है अगर 0 आ गया तो मतलब समझ जाओ कि वह completely divisible हो चुका है और वह नंबर इवें है ठीक है मतलब यह condition true है हमारा अगर यह condition true हो जाएगा तो इफ के जश्ट बाद वाला जो block है वो execute होगा clear है अगर यह condition में 0 के अलावा कोई और value आती है मतलब remainder में 1 आती है 2 आती है 3 आती 4 आती है कुछ भी आती है नहीं कैसे 1 आएगा कैसे 1 आ जाएगा हां sorry 1 आएगा 1 आएगा sorry हां question डाला आसका है remainder 1 ही आएगा ठीक है तो अगर 1 आता है तो 0 के equal है क्या नहीं है ठीक है तो क्या हो जाएगा वो सीधा else में चल जाएगा इस ब्लॉक पे जाएगा ही नहीं मतलब यह ब्लॉक को छोड़ देगा वो और कहां चल जाएगा else में चल जाएगा ठीक है मतलब कुल मिला के बात ऐसी है कि अगर मैं इसको कुछ अच्छे तरीके से समझाओ अगर flow chart इसका हम लोग देखें ठीक है तो यह एक ऐसा condition बन रहा है यहां पे देखो यह हमारा condition है यह if ठीक है इसके दो पार्ट है ठीक है यह true है और यह false वाला पार्ट है ठीक है यहां पे हम लोग क्या प्रिंट कर रहे हैं यहां पे even ठीक है यहां पे odd ठीक है यहां पे यह condition अगर true होता है तो क्या होगा true वाला पार्ट execute होगा false भी जाये गहीं नहीं ठीक है दो रास्ते अलग अलग है उसके पास एक true वाला सही वाला रास्ता है एक गलत रास्ता है ठीक है अगर नहीं पड़े तो क्या होगा खराब बनेंगे दो रास्ता है हमारे पास ठीक है तो यहां पे अगर हम लोग इसको condition को true कर लिए ठीक है तो true वाला पार्ट पास एक्सव थियुटब फॉस सब्सक्स अगर हम लोग का कंदीशन फॉस हो जाता है विए है थे क्लियर है और में ए सोनछ में की नहीं आ यह aa आगे समझ में ठीक है किसी कुछ डाउट है प्रोग्राम में इफ ऐल्स समझ में है की नहीं आए ये बताओ ठीक है हाँ बोलो अब बना सकते हैं बिल्कुल बना सकते हो इसको ऐल्स जोड़ दो सब में ठीक है अब वहला भी करके देखते हैं हम लोग ठीक है साही साही दूर हो जाएगी मैं इसको उपन करता हूँ और वोट करके जो हमारा ये वाला प्रोग्राम ठीक है इसको उपन कर लेते हैं हम लोग कि सारे परोग्राम सेव हैं हमारे पास। तो इस प्रोग्राम में हम लोग क्या किये थे। राइट अब चएक हॉष। कि कि तो इस प्रोग्राम में हम लोग क्या किये थे राइट प्रोग्राम तो चेक है गिवन एज इस इलिजिबल फोर वोट और नॉट इलिजिबल फोर वोट और नॉट कौन कलाकारी कर रहा है तो हम लोग क्या कर लिए थे सबसे पहले एक एज एंटर कर लिए थे एंटर एज और यहां से एज ले लिए थे इस एज को हम लोग चेक कर रहे थे एज इस ग्रीटर देन एटीन ठीक है हम लोग यहां कंडिशन क्या दिये थे एज इस ग्रीटर देन एटीन एक ही कंडिशन था हमारे पास कि 18 साल से बड़े होने चाहिए वही चीज हम लोग क्या डाल दिये हम लोग किस में डाल दिये कंडिशन में डाल दिये इस में डाल दिये श थीक है आय armed है अभर यह इस ओंज परा पूरा यह हम लोग कहीं लिखिया है ठीक है तो हम लोग अभी true पे काम कर थीक है अगर हम चाहते हैं कि false पय बहु कुछना कुछ हम लोग को statement execute करके मिले तो यहाँ पर लिख देंगे हम लोग else ठीक है else हम लोग लिख देंगे यहाँ पर और क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर लिख देंगे printf ठीक है क्योंकि हम लोग eligibility तो check कर लिये हैं not eligible for vote ठीक है इस प्रकार से ठीक है आई समझ मैं भी ठीक है अगर यह condition true होता है तो यह true all apart execute होगा अगर यह condition false होता है तो else वाल apart execute होगा clear है ठीक है समझ मैं की निया है आगया ओके ठीक है इसका भी screenshot ले लो दो समझ मैं की पंड़ण queste हो क्याकुष एसाफ लो अभ़ वह उनकुष झाल ठीक है समझ मैं EFLS कैसे यूज़ करते हैं कि नहीं आया आ गया ठीक है एक और प्रोग्राम हम लोग बनाये थे याद है कौन से बनाये थे इसको भी हम लोग बनाकर देख लेते हैं तो तीनों प्रोग्राम आज आप लोग को बनाना है ठीक है यहाँ पर हम लोग इस यूज़ नहीं कर सकते हैं यहाँ पर हम लोग लेडर यूज़ करेंगे ठीक है तो यह नेक्स्ट हम लोग क्लास में देखेंगे if else if से ठीक है यहां पे हम लोग else use नहीं कर सकते यहां पे हम लोग को else if use करना पड़ेगा ठीक है तो उसका पहले structure देखेंगे उसके बाद हम लोग इस program में apply करेंगे ठीक है clear तो दो program आप लोग को practice करने है एक vote वाला और एक odd even वाला ठीक है ठीक है और अगर program होगा तो मैं और कराते जाओंगा ठीक है तो आप लोग को समझ में आते जाएगा ठीक है समझ में आए कि नहीं है if else clear है सभी को clear है किसी को कुछ भी doubt होगा तो पूछ लो ऐसा नहीं कि मैं तब डर के मारे नहीं पूछ रहे है या फिर कोई hesitation है किसी को जीजक लग रही है पूछने में मैं कैसे पूछ हूँ ठीक है ऐसा तो नहीं है ठीक है अगर कुछ चीज सीखना है तो बेश्रम बनना पड़ेगा है ना शरम करोगे तो नहीं सीख पाओगे ठीक है बेश्रम इतना भी मत पन जाना कि यो बत्तमीजी लगे ठीक है लेकिन क्या करें सीखना तो है ठीक है तो चलो फिर यहीं खतम करते हैं फिर अगर किसी कुछ नहीं पूछना है तो ठीक है बाकी नोट्स जो है मैं कनवर्ट करके इसको भेज दूँगा ठीक है यह देखो वोट वाला भी प्रोग्राम है जो हम लोग किये है जो हम लोग थर्ड जो ग्रेटेश वाला प्रोग्राम बनाये थे वो इससे बनेगा हाँ जो ग्रेटेश मंग थ्री नमबर्स हम लोग निकाले थे ना वो वाला ठीक है तो कैसे होगा वो हम लोग कल देखेंगे डिटेल में ठीक है चलो फिर झालज की सब यही समाप्त करते हैं सब लोह आज की सबह यहीं समाप्त करते हैं कोई चूटा तो नहीं है हो गया सभी का धन्यवाद झाल झाल